लाइटाउस के साथ है उसके लिए हम यूजब करेंगे सौफ पेस्टल तो सौफ पेस्टल के लिए हमने थीम लिए तो इसके लिए हम सिर्फ उपर के 5-6 कलर से उसके बहुत ही मचदार होने तो हम सूरू करते हैं हमने मास्किम टेप लिए है उसको मून के सेप में काट किया हो यहां पे लगा दिया है उसके बाद हम जो पेस्टल से उसको यहां पे तीन चार सेड्स में यूज़ करेंगे तो यहां पे फाइला सेड हमने ब्लू लिया है उसके बाद थोड़ा लाइट ब्लू उसके बाद थोड़ा नीचे से एक ग्रीन सेड लिया है और सेम नीचे फॉलो करना है और बीच में हमने एक होराइजन बनाना है जो होराइजन टाइप दिखेगा वो आपको बाद में रि दीरे दीरे आप अगर प्रैक्टिस करोगे तो सीख जाओगे तो यहां पर ब्लेंडिंग चारो कलर की कर दी हमने थोड़ी ओवार लाइट करनी थी तो थोड़ा जो अंदिरा है उसको हमको डार करना था तो उमने ब्लैक लिया है उसके उपर यहां पर थोड़े आप लाइट कलर से बादल का सेप दे सकते है और या फिर लाइट थोड़ा कर सकते है कि जो कि उसके बाद मून आएगा तो थोड़ा आपको एट्रेक्टिव रिजर्ट दीखने करो लेगा तो देखिया आप हमने यहां पर मून कर दिया है मून को थोड़ा वियास्टिक बनाने के लिए अब हमने यहां पर एक प्लास मारकिंग पैंसिल ली है जिसे हम लाइट हाउस बनाने जा रहा है बस यहां पर यह दियान रखने का कि कोई मिस्टेक नहीं कि यहां पर एरेस का कोई आप्सन नहीं है और यहां पर करेक्शन हम करने सकते हैं तो बस आप अगर ऐसे नहीं कर सकते तो पहले पैंसिल से बना लें उसके बाद डायरेक्ट जो ग्लास मारकिंग है यह यूज करें दोस्तों यह वीडियो फाइनल तक बन रहा है तब तक आप एक लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल में नहीं हो तो प्लीज एक बास सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों पानी वाली कोई भी लेंस्केप हो उसके अंदर डिफ्लेक्शन बनाना मत बूलें यहां पर तीन डिफ्लेक्शन से जो कि मून का बनाया लाइट हाउस और ट्री का था और यह है हमारा फाइनल रिचल दादा आपको पसंद आया गो तो लाइक किया दीजिए कोई अगले वीडियो में कुछ हो इंटरस्टिंग लेके तब तो गले गुडबाई थेंक यू